राजस्तान में विधान्सबा चुनाओ आने वाले हैं सियासी गरियारों में हल्चर काफी तेज हो चुकी है ऐसे में देखा गया कि भाजपा की पहली लिस्ट आ चुकी है और कॉंग्रेस की पहली सुचिका अभी सभी को इंतजार है और सूत्रों की माने तो कॉंग्रेस की पहली लिस्ट शांतन जारी भी हो सकती है ऐसे में हमारे साथ सर्योगी जोती है जोती तुमको क्या लगता है कि पहली लिस्ट में किस-कस का पत्ता साफ होता नजर आएगा मन्जुजे बिलकुल आपने सही बोला कि आज राट तक कॉंग्रेस के लिस्ट जारी हो सकती है जैसा कि देखा गया है कि बीजेपी में इस बार बड़ा चींज किया है सीतों में बहुत बड़ा फेर बदल किया है नर्पत सिंह राजवी जो दो पार विद्यादर नगर से विदायक रह चुके इस बार उनकी सीत भी कटी है तो समयता कॉंग्रेस में इस बार सीतों में बड़ा फेर बदल देखने को मिल सकता है जैसा कि महे जोशी है जो वहां से किशनपुल से सीत की दाविदारी कर रहे है और अमीन काग जी यहां पर विदायक है तो वहां से बारी दिक्कत आपकती है कॉंग्रेस को यदि महे जोशी को वहां से सीत भीदा सकती है तो अमीन काग जी को कहां पहुचाएंगे ये कॉंग्रेस के लिए बड़ी हुसिबत हो जाएगी दूसरी तरह लालचन कातारिया जो अभी जोटवारा सीथ से हैं वो भी पिदान्सवा जो आमे शेत्र है वहां से अपनी दावेदारी ज़ता रहे हैं वहां से वो सीथ माने हैं अभी कॉंग्रेस के लिए बड़ा मंतन्थ होईशा होगा कि उस सीथ का बटवारा किस तरह से करेंगे जोती जैसा अभी तुम कह रही हो कि लालचन कातारिया की बात आ रही है तो सुनने में तो यही आया था सूतरों के से कि वो अपने बेटे के लिए भी सीथ पान रहे हैं तो उसके बार में क्या कहना चाहोगी कि क्या लिस्ट में उनके बेटे को युवाओं को जगे दी जाए कि टिकेट मिल सकता है बिल्कुल इस बार जब खरगे जी राजस्तान में आये थे जाकुर में तब उन्होंने एक सीधा संदेश दिया था कि जो अपने परंपरवाद या परिवाद आपको नेता प्रमुत्ता ना दे पार्टी की सोचे जिता होगा कैंडिडेट पे इस बार डाव आजमाना चाहेगी कॉंग्रेट क्योंकि जैसा कि देखने में आ रहा है कि इस बार जो बीजेटी है वो अपने बहुत से लोगों के टिकेट काट रही है और बहुत जगये चेंज कर रही है अब ये देखना बड़ा रोचक होगा कि कॉंग्रेट अपने किन-किन प्रतिनीदियों को उतार ती है और जैसे कि आप ने कहा कि लाजजन कर्णारी आपिं बेटे की टिकेट की मांग कर रहे हैं मही laptop शयांति धारीवा और महेर जोिशिदी अपने बेटे की सिभाश कर रहे है अब ये देखना दिल्चस्व होगा कि कॉंग्रेट के ऐन कि बेटों को टिकेट देती है या मतलब लग रहा है कि यह जो चुनाव होने वाला एक तरह से टिकेट जिस तरह से जारी किये जारे परिवार बाद चल रहा है तो बहुत दिल्चस्प होने वाला है इस बार आने वाला जो विधानसभा का चुनाव है आप मैं ये पूछना चाहूंगी कि जसकर ऐसे बीजेपी में विरोध प्रदर्शन लिखा पहली लिस्ट आते ही 41 प्रत्याश की और उसमें ये सबसे बड़ी बात थी कि सार सांसदों को उतारा गया था उन सांसदों का भी विरोध होता नजर आया तो लगता है कि कॉंग्रे अब में कहां BGP में विरोध बहुत जादा हो रहा है तो आपको बता दें मन्जू कि कॉंग्रेस में अभी तक लिस्ट आयी भी नहीं है और विरोध बहुत जादा देखने को मिला है जहां तक है जो मंत्री जाहिदा खान है उसके खिलाब भी बहुत जादा विरोध अब कॉंडेस की लिस्ट में भी हमें बहुत जादा विरोध देखने को नजर आ सकता है मताद दिलचस्प होता नजर आ रहा है और इस बार हम जैसे की सुनते थे पहले की सीट की लडाई होती थी तो इस बार तो ये नजर आ रहा है की टिकटों की लडाई होती नजर आ रह उनको जगे तो मिली थी, लगता है कि दूसरी सूची में वसंदर राजय समयत्यों को स्थान मिल पाएगा? बिलकुल मन्जू लग तो ऐसा ही रहा है कि उमीद की दारी है कि इस बार जो दूसरी लिस्ट बीजेपी जादी करेगा उसमें वसंदर राजय के जो भी प्रतियाशी है उनको जगे मिलने के चांस इस बार जादा लगए क्योंकि जो 31 लोगों के जो रिस्ट रही है उसमें न जो तरह से विरोध नजर आया था साथ सांसद जो वीजेपी कि थे उतारे गए इन सांसदों पर भी विरोध होता है नजर आया और अभी कुछ विधायकों के वीडियो वायरल होते भी नजर आ रहे है जैसे कि कॉंग्रेस के जो विधायक है राजेंडर विदूरी उनका भ इसे किसको नुक्साम पाच सकता है और इनको टिकेट मिलेगा नहीं मिलेगा ये बिल्कुल मन्जु जी आपने सही कहा जो कॉंग्रेस के जो विधायक राजेंडर उनका जो वीडियो वायरल हो रहा है वो ये बार बड़ा नुक्साम हो सकता है उनको क्योंकि वो पहले में गलत मैसिस का गाना होता है दूसरी तरह आज बीजेपी में जो राजकुमाली जाटव है उनका विलोग प्रदेशन हुआ है और उनके जो फोटो जलाय गए रहे है कारीकरताओं द्वारा वो भी बड़ा नुक्साम दे रहा है कारीकरताओं का कहना है कि यदि राजकु जो हिंदाओं सीटी है तो इस तवे की वीडियो वाइल होना जब आचार सीटा लग चुकी है तो दोनों ही पार्टियों के लिए नुक्साम हो सकता है इन सीटों पर क्या रखता है कि हिंदोल सिटी से यदि इसे टिकेट लेंग लेता है तो किसी और की संभावना नजर आती है बिल्कुल जिस प्रकर आज विरोध हुआ है और वीडियो जो फोटो कारे करता हूं द्वारा जलाई गई है उससे तो यही नजर आता है कि बीजेपे इस बार कि आरोब लगे थे और कल एडिक वारा भी कारेवाई की गई है सुबह चुनाव आयुक्त इसमें शामिल हो चुका है और लोटो के बंडल की कुछ कच्रे में गड़्डिया मिलिये तो वह भी कॉम्रिक के लिए कि बड़ा मुद्दा हो सकता है इस सीट पे क्यूकि जाहिरा का बार-बार भी रोध होना और इस परतार चुनाव आयुक्त इसमें शामिल होना कॉंग्रेस के लिए सीट पे नुक्सान हो सकता है लगता नहीं कि मतलब चुनाव जिस तरह से नजबी काने वाले है या हम कहें कि एक महिना और देर महिना रह चुका है और ED की कारेवाही इसी समय पर आकर जादा हिरोध होना कारेवाई होना क्या रगता है कि इससे नुक्सान किसको मौँशने वाला है बिल्कुल अगर जैसा कि देखा गया है कॉंग्रेस बार बार आरोप लगा रही है कि BJP चुनाव नजदिक आपी ED की कारेवाई करवारी है जो कि रोडी लाग मीना है विदायक हो रहा है वो तो काफी चर्चित चहरा बन चुके हैं बार-बार हो ED की जो कारेवाई की मांग कर रहे हैं और अभी आपने देखा होगा रिसंटली गणपती प्लाजा में लॉपरों पे कारेवाई की गई है तो काफी कुछ नाम अभी हो सकता है सामने आए चुनाव है जब तक ED अभी कहां-कारेवाई करेगी है तो देखने की बात होगी जी तो हमारे साथ आज हमारी सही होगी जूती ही जिनोंने जितने भी सवाल टिकेटों